तो फ्रेंड्स, Shudh Tasty Bhojan में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं आलू की कचौड़ी और इसे हमने बहुत ही कम तेल से बनाया है, तो आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। हमने यहाँ पर बारीक वाली सूजी ली है और एक कटोरी सूजी है, और अगर आपके पास बारीक सूजी नहीं है तो आप उसे मिक्सी से पीस कर बारीक कर लें। इसके बाद हमने चार से पाँच आलू लिए हैं और उन्हें हमने क्रश कर लिया है। थोड़ी सी हमने हरी मटर ले ली है, ये उबली हुई मटर है। प्याज ले लिया और हरी मिर्च ले लिया है, इन्हें भी हमने बारीक बारीक काटा है। इसके बाद आलू की स्टफिंग तैयार करते हैं। तो स्टफिंग तैयार करने के लिए हमने एक पैन लिया है और पैन को हमने गरम कर लिया है। इसके बाद डाल रहे हैं हम इसमें दो चम्मच तेल, तो ये बड़ी चम्मच तेल है। और उसके बाद हम डालेंगे इसमें एक छोटी चम्मच जीरा। जीरे को हम तिड़कने देंगे और उसे भून लेंगे। उसके बाद हम डाल रहे हैं इसमें बारीक कटी हुई प्याज और बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो दो हरी मिर्च ली थी हमने और एक बड़ा प्याज लिया था हमने, उसे बारीक बारीक कट कर लिया था। और उसके बाद हमने प्याज को थोड़ा सा भून लिया है। इसके बाद डाल रहे हैं हम इसमें मटर। तो मटर को भी थोड़ा सा भून लेंगे एक मिनट के लिए, देखिए इस तरीके से। और फिर उसके बाद डालेंगे इसमें कुछ मसाले, जैसे कि हल्दी पाउडर डाल दिया है। उसके बाद डाल रहे हैं लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर डाल रहे हैं दो छोटी चम्मच, देखिए इस तरीके से। इसके बाद डाल रहे हैं हम इसमें गरम मसाला। इसके बाद डाल रहे हैं इसमें चाट मसाला। तो सारे ही मसालों को डाल देंगे और उन्हें अच्छी तरह से भून लेंगे। तो देखिए अच्छे से मसालों को मिक्स कर लिया है, मसाले अच्छे से भुन गए हैं। और इसके बाद डालेंगे हम इसमें आलू, और आलू को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और आलू को हमें इस तरीके से दबाते हुए थोड़ा सा इस तरीके से मैश करते हुए हमें चलाना है। तो देखिए इस तरीके से हमने मसाले को तैयार करना है। इसके बाद डाल रहे हैं हम इसमें नमक, और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालेंगे। तो देखिए नमक भी हमने डाल दिया है इसमें और फिर से हम इसे मिक्स कर देंगे। तो देखिए हमारा जो मसाला है वो अच्छे से तैयार हो गया है और हमने पाँच मिनट के लिए मसाले को अच्छे से भुना है। और देखिए मसाला आपका इस तरीके से होना चाहिए, थोड़ा सा दरदरा होना चाहिए, बिल्कुल पेस्ट हमें इसका नहीं बनाना है। मसाले को ठंडा होने देंगे। फिर से पैन ले लेंगे और पैन में डाल देंगे हम यहाँ पर तेल, और तेल को हम गर्म होने देंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे जीरा, और जीरे को हम तिड़कने देंगे। जब जीरा हमारा भुन जाएगा तो उसके बाद डालेंगे हम इसमें पानी। तो पानी हमें यहाँ पर दो कटोरी डालना है। जितनी हम सूजी लेते हैं उसका दुगना हमें पानी डालना होता है। तो हमने यहाँ पर एक कटोरी सूजी ली है तो दो कटोरी हम पानी डाल देंगे। इसके बाद डाल रहे हैं हम इसमें चिली फ्लेक्स, एक छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स डालिए, इससे जो नाश्ते का स्वाद है वो बहुत ही बढ़ जाता है। इसके बाद डाल रहे हैं हम इसमें नमक, और नमक आप यहाँ पर थोड़ा ही डालें क्योंकि हमने स्टफिंग में भी डाला है और इसमें हम बॉईल आने देंगे। तो देखिए पानी में बॉईल आ गया है। इसके बाद डालेंगे हम इसमें सूजी। तो थोड़ी थोड़ी करके हम सूजी डालेंगे और लगातार इसको चलाते रहेंगे, जिससे कि क्या होगा, उसमें गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी और वो अच्छे से मिक्स हो जाएगी। तो देखिए इस तरीके से हमें लगातार चलाते हुए इसे मिक्स करना है। तो देखिए पानी सारा इसका सूख गया है और अब हम इसे स्पैचुला से इस तरीके से इकट्ठा करेंगे। तो देखिए हमारी जो सूजी है वो अच्छे से इकट्ठी हो जानी चाहिए। देखिए सूजी इकट्ठी होने लगी है, बस इतना ही हमें इसे कुक करना है। इसके बाद हम इसे ढक देंगे और पाँच से सात मिनट के लिए इसी तरीके से छोड़ देंगे। बाद हमारा आलू का मसाला भी ठंडा हो गया है। इसके बाद हम इसे थोड़ा सा इसमें से पोर्शन लेंगे और इस तरीके से इसकी छोटी छोटी हम बॉल्स बना लेंगे। तो आलू की हमें बॉल्स बना लेनी है, इतनी बड़ी साइज़ में हम बना रहे हैं। आप साइज़ को छोटा बड़ा अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर इसी साइज़ की बॉल्स बनाएँगे। तो सारी बॉल्स हम बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो देखिए सारी बॉल्स हमने बना ली हैं। इसके बाद हम सूजी को चेक करेंगे। तो सूजी हमारी थोड़ी सी ठंडी हो गई है, बस इतना ही हमें इसे ठंडा करना है, बहुत ज़्यादा हमें सूजी को ठंडा नहीं करना है। इसके बाद डाल रहे हैं हम इसमें एक चम्मच के करीब घी और डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और देखिए हमें एक डो तैयार करना है और बिल्कुल चिकना सा हमें डो तैयार करना है। इससे क्या होगा कि जब हम अपनी कचौड़ियाँ भरेंगे तो वो फटेंगी नहीं। तो सूजी को हमें अच्छे से दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से स्मूथ कर लेना है। और देखिए सूजी अच्छे से स्मूथ हो गई है और बिल्कुल चिकनी हो गई है। तो सूजी का डो तैयार है। तो इसमें से हम एक पोर्शन लेंगे और उस पोर्शन को हम इस तरीके से हाथों से गोल करेंगे और एक लोई बना लेंगे। ये देखिए, और उसके बाद हम इसे किनारों से पतला करेंगे। बीच से हमें मोटा रखना है, किनारों से हम इसे पतला करेंगे। आप इसे बेलन से भी बेल सकते हैं। और उसके बाद हम इसे इस तरीके से एक बॉल लेंगे और उसे कवर कर देंगे। तो जैसे हम कोई भी पराठा अपना भरते हैं उसी तरीके से हम इसकी एक लोई तैयार कर लेंगे इस तरीके से भर के। और फिर उसके बाद देखिए एक कचौड़ी हमारी तैयार है। तो इसी तरीके से हम बाकी कचौड़ियाँ भी बनाकर तैयार कर लेते हैं और हमने इन्हें गोलाकार में तैयार किया है, आप इन्हें चपटा भी कर सकते हैं। सेकने के लिए हमने एक अप्पे पैन लिया है और इस अप्पे पैन में हम एक एक बूंद तेल डालकर उसे अच्छी तरह से ग्रीस कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमें अप्पे पैन को ग्रीस कर लेना है अच्छे से और फिर उसके बाद हम इसमें अपनी कचौड़ियाँ रखेंगे। कचौड़ियों को आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं तो आप इन्हें डीप फ्राई कर लें, लेकिन आज हम इन्हें बहुत ही कम तेल में बना रहे हैं। इसके बाद हम इसे ऊपर से भी थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर देते हैं। देखिए इस तरीके से। इससे क्या होगा कि कचौड़ी हमारी अच्छे से सिक पाएँगी और उनमें एक अच्छा सा कलर आएगा। तो देखिए इस तरीके से हमने सारी कचौड़ी को ग्रीस कर दिया है। उसके बाद बाद हम इन्हें सेक लेंगे। तो पाँच मिनट के लिए हमें इन्हें इसी तरीके से सेकने देना है। गैस का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है। तो देखिए पाँच मिनट हो गए। इसके बाद हम इन्हें इस तरीके से पलट देते हैं। तो हल्का सा कलर आ गया है इसमें, बहुत हल्का सा कलर आया है। और इस तरीके से हम पलट देते हैं कचौड़ियों को। तो देखिए बीच में से अगर हमने पलटा है तो इसमें लाइट ब्राउन कलर आ गया है, आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से हम सारी कचौड़ियों को इस तरीके से पलट देंगे और फिर से हम इन्हें एक बार ग्रीस कर देते हैं।
देखिए इस तरीके से हमने सारी कचौड़ी को ग्रीस कर दिया। उसके बाद हम फिर से इसे दो से तीन मिनट के लिए ढककर सेक लेंगे। तो ढक देते हैं और दो से तीन मिनट बाद देखते हैं। तो दो से तीन मिनट हो गए हैं और उसके बाद हम इन्हें इस तरीके से पलट कर देखेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया ना, बहुत ही बढ़िया कलर आ गया है। तो इस तरीके से हम चारों तरफ से इन्हें उलटते पलटते सेक लेंगे। तो अभी मैं इन्हें दो मिनट के लिए और सेक लेती हूँ, अच्छे से कलर आने के लिए। ब्राउन कलर आ जाना चाहिए। ढक देते हैं और गैस का फ्लेम मीडियम ही रखेंगे। तो देखिए अच्छे से कलर आ गया है। दो मिनट और हमने इन्हें सेक लिया था। तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे। चारों तरफ से हमारी कचौड़ियाँ बढ़िया से सीख गई हैं। बस इतना ही हमें इन्हें सेकना है। तो सारी कचौड़ियों को हम इस तरीके से निकाल लेंगे। ये देखिए इसके बाद हम दूसरा बैच भी इसी तरीके से सेक लेंगे। तो हमने यहाँ पर अपने पैन में फिर से थोड़ा सा तेल डाला है और उसके बाद हम फिर से इन्हें रख देंगे। तो देखिए इस तरीके से रख दिया। ऊपर से भी हम इसे ग्रीस कर देंगे। ढककर हमने इसे पाँच से सात मिनट के लिए इस तरीके से सेक लिया है। फिर से इसे पलटा और फिर से हम इसे सेक लेंगे। तो देखिए ये बिल्कुल तैयार है। इसी तरीके से हमने ये सेक कर तैयार कर लिया और कितनी बढ़िया हमारी कचौड़ियाँ बिल्कुल कम तेल में बनकर तैयार हो गई हैं। और आप इन्हें कभी भी बनाकर खा सकते हैं। अचानक से मेहमान आते हैं तो आप इन्हें बनाकर खिलाइए, बहुत ही टेस्टी लगती हैं। तो इसकी प्लेट लगा लेते हैं। हमने इन्हें केचप के साथ और हरी धनिया की चटनी के साथ सर्व किया है। एक कचौड़ी मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरीके से, तो अंदर से बहुत ही सॉफ्ट है और बाहर से बहुत ही क्रिस्पी है। तो आप ये देख सकते हैं कितनी बढ़िया हमारी कचौड़ी बनकर तैयार हुई है। कम मेहनत में बनकर तैयार होती है, बहुत ही आसान है इनको बनाना। अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। आप मुझे फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye everyone.